Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं 2nd grade के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। इन क्वेश्चनों को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, साथ ही इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक स्थल मानगढ़ राजस्थान के किस जिले में स्थित है? मानगढ़ जो धाम है वो राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ए ऑप्शन डूंगरपुर, दो नंबर बांसवाड़ा, तीन नंबर उदयपुर और चार नंबर है प्रतापगढ़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बांसवाड़ा में मानगढ़ है वो स्थित है बांसवाड़ा जिले के अंदर। दो, दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। 2nd grade 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, संप सभा की स्थापना किसने की थी? यानी जो संप सभा है उसकी स्थापना किसने की थी? एक नंबर मोतीलाल तेजावत, दो नंबर हरिदेव जोशी, तीन नंबर गोकुल भाई भट्ट और चार नंबर है गोविंद गिरी ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोविंद गिरी ने संप सभा की स्थापना की थी। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, इनमें से कौन बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं था? बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित कौन नहीं था इसमें से? तो छगनलाल, जो छगनराज है उसका दूसरा नाम चौपासनी वाला है, वो बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं है। बाकी विजय सिंह पथिक, सीताराम दास और माणिक्यलाल वर्मा ये तीनों ही बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित हैं। तो एक नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा छगनलाल। अगला है, जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति का गठन किस स्थान पर हुआ था? जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति है उसका गठन किस स्थान पर हुआ था? तो नीम का थाना जो सीकर में है वहां पर हुआ था। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति नीम का थाना सीकर। अगला क्वेश्चन है, डाबड़ा कांड किस क्षेत्र के किसानों से संबंधित है? डाबड़ा कांड है वो जोधपुर के जो किसान हैं उनसे संबंधित है डाबड़ा कांड। चार नंबर ऑप्शन सही होगा। ये 2nd grade 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला है, संप सभा की स्थापना किसने की थी? संप सभा की स्थापना गोविंद गुरु ने की थी। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, गोविंद गुरु। अगला है, निम्नलिखित सूची में से उन नेताओं को चुनिए जिन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था। तो साधु सीताराम दास ने भी लिया था, विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया, माणिक्यलाल वर्मा ने लिया और नारायणी पटेल ने लिया। इन चारों ने भाग लिया था। तो एक, दो और तीन, चार, यानी दो नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटना पर विचार करना है हमें। डाबड़ा कांड, उसके बाद में नीमूचना कांड और उसके बाद में आता है चंडावत कांड और चार नंबर पर है मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड। इन घटनाओं को हमें जो टाइम है, कालक्रम है, उनके हिसाब से हमें सही लगाना है। तो सबसे पहले आता है मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड, उसके बाद में आता है नीमूचना कांड, उसके बाद में आता है जो चंडावल कांड है वो, और लास्ट में आता है डाबड़ा कांड। तो चार दो तीन एक, यानी चार नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, संप सभा की स्थापना किसने की थी? तो गोविंद गिरी ने संप सभा की स्थापना की थी। एक नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन बूंदी राज्य में हुए कृषक आंदोलन का नेता था? बूंदी बूंदी राज्य के अंदर जो कृषक आंदोलन हुआ था उसका नेता था नेनूराम शर्मा। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, राजस्थान जाट जाट क्षेत्रीय महासभा बनाई गई थी। राजस्थान जाट क्षेत्रीय महासभा कब बनाई गई थी? 1931 के अंदर। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, 1931। अगला है, किस वर्ष नीमूचाणा अलवर दुखांत घटना हुई थी? किस वर्ष नीमूचाणा अलवर दुखांत घटना हुई थी? तो 1925 में, 1925 में हुई थी। एक नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है, नानूराम किस आंदोलन से संबंधित है? तो नानूराम बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित है। एक नंबर ऑप्शन, सॉरी, बूंदी किसान आंदोलन से संबंधित है। एक क्वेश्चन पीछे भी आया है। नैनूराम है वो बूंदी प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है, बिजोलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? बिजोलिया किसान आंदोलन में है वो सर्वाधिक जाति किस जाति के लोग थे? तो धाकड़ जाट थे। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, ट्रेंच कमीशन संबंधित है। ट्रेंच कमीशन है वो बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है, किसान आंदोलन से संबंधित नहीं है तो वो है पाली। पाली किसान आंदोलन से संबंधित नहीं है। एक नंबर ऑप्शन सही होगा। शेखावटी है, बेंगू है, थानागाजी, ये तीनों ही आंदोलन से संबंधित है, बाकी पाली नहीं है। 22 जून 1908 को चित्तौड़गढ़ में रासमी परगना स्थित मातृकुंडिया नामक स्थान पर कौन सा किसान आंदोलन हुआ था? तो जाट किसान आंदोलन हुआ था मातृकुंडिया नामक स्थान पर 22 जून 1908 को। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, जाट किसान आंदोलन। अगला है, शेखावाटी में ग्राम कठरातल, शेखावाटी में ग्राम कठरातल में अप्रैल 1934 में किसके नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया था? तो किशोरी देवी के नेतृत्व में। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। ये सभी क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, इसलिए इन क्वेश्चनों को आपको तैयार करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये ये क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में नहीं आएंगे तो सबसे बड़ी मुश्किल है, इसलिए ये क्वेश्चन आपके तैयार होने चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है वो है, निम्नलिखित में से राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन कौन सा है? राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन बिजोलिया है और सबसे अधिक काल तक चला था बिजोलिया किसान आंदोलन। अगला है, राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक किसको कहते हैं? राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक है विजय सिंह पथिक। दो नंबर ऑप्शन सही होगा, विजय सिंह पथिक। अगला है, राजस्थान में एक ही आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? राजस्थान में एक ही आंदोलन का सूत्रपात मोतीलाल तेजावत ने किया था। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, एक ही आंदोलन किस स्थान से प्रारंभ हुआ था? मातृकुंडिया स्थान से प्रारंभ हुआ था एक ही आंदोलन। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। जलालुद्दीन खिलजी के रणथंभौर अभियान के समय वहां का शासक कौन था? यानी सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी ने जब रणथंभौर पर आक्रमण किया था उस समय रणथंभौर का शासक कौन था? A option Govind Raj, B option Veer Narayan, C option Hamir और डी ऑप्शन है रत्तीपाल। तो इसका सही आंसर है हमीर देव, यानी तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। जब अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था उस समय रणथंभौर का शासक था हमीर देव। रणथंभौर के शासक हमीर देव द्वारा किस मंगोल नेता को शरण देने पर अलाउद्दीन ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था? यानी रणथंभौर किले पर आक्रमण करने का एक मुख्य कारण था कि उस टाइम में एक जो मोहम्मद शाह सेनापति था उसको शरण दी थी हमीर देव ने रणथंभौर के किले में, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी ने उस पर आक्रमण किया था। बी ऑप्शन सही होगा, मोहम्मद शाह पर। मोहम्मद शाह की वजह से ये आक्रमण किया गया था। अगला है, जालोर में अलाउद्दीन का समकालीन शासक कौन था? जालोर के अंदर जो अलाउद्दीन का समकालीन शासक है वो था कान्हड़देव। कान्हड़देव के साथ युद्ध हुआ था अलाउद्दीन का। दो नंबर ऑप्शन सही होगा, कान्हड़देव। ये क्वेश्चन 2018 में पूछे गए क्वेश्चन है। अगला जो क्वेश्चन है, महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को कौन से युद्ध में पराजित किया था? महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को कौन से युद्ध में पराजित किया था? तो A option Panipat, B option Khatoli, दो नंबर नागौर और तीन नंबर उदयपुर। तो इसका सही आंसर है खातौली के युद्ध में महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को पराजित किया था। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित संगीत ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ राणा कुंभा कृत है? यानी इनमें से संगीत ग्रंथ है, इनमें से कौन सा संगीत ग्रंथ है जो राणा कुंभा का कृत है? तो एक है संगीतराज, दूसरा है संगीत मीमांसा, तीसरा है शुद्ध प्रबंध। लेकिन कालानीति है वो नहीं है, बाकी ये तीनों है वो महाराणा कुंभा के हैं, संगीतराज, संगीत मीमांसा और शुद्ध प्रबंध। तो ए बी सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, तेरह सौ ईस्वी में रणथंभौर पर आक्रमण के दौरान अलाउद्दीन खिलजी का कौन सा सेनानायक मारा गया था? यानी तेरह सौ ईस्वी में जब रणथंभौर पर आक्रमण करा था अलाउद्दीन खिलजी ने, उस समय उस टाइम है वो सेनापति था नुसरत खां जो मारा गया था। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, रणथंभौर की विजय के उपरांत अलाउद्दीन खिलजी ने इस दुर्ग को किसके अधिकार में सौंप दिया था? तो वो थे उल्गू खां। यानी रणथंभौर किले को अलाउद्दीन खिलजी ने जीतने के बाद उल्गू खां को दे दिया था। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, उल्गू खां। अगला है, निम्नलिखित में से किस रचना में अमीर खुसरो ने खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया था? तो वो थे खजाइन उल फुतुह है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस ग्रंथ में अलाउद्दीन खिलजी की जालोर विजय का विवरण मिलता है? तो ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिसमें अलाउद्दीन खिलजी की जालोर जो विजय हुआ था उसका वर्णन मिलता है? तो कान्हड़देव प्रबंध के अंदर मिलता है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, कान्हड़देव प्रबंधन। और जालोर का उस टाइम शासक था कान्हड़देव। कान्हड़देव था, कान्हड़देव है वो जालोर का शासक था। दो नंबर ऑप्शन सही होगा, ये भी पूछा गया है 2nd grade में। अगला है, अलाउद्दीन खिलजी के निम्न निम्नांकित विजयों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित व्यवस्थित करना है। तो सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली से स्टार्ट किया था, उसके बाद दिल्ली से उन्होंने रणथंभौर पर, उसके बाद में चित्तौड़ पर करा था, उसके बाद में जालोर पर करा था और लास्ट में किया था सिवाना किले पर। रणथंभौर में 1301 में किया था, जालोर में 1311 में और चित्तौड़ पर चित्तौड़ पर 1303 में और सिवाना पर 1308 में किया गया था। ये इनका क्रम था ए सी डी बी, एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, कुंभा के विषय में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो वह स्वयं विद्वान नहीं था, विद्वानों को आश्रय देता था, ये असत्य है। बाकी देखिए, वह कुंभल दुर्ग का निर्माता था, सही है, और वह संगीत प्रेमी भी था, वह मेवाड़ के महान शासकों में से एक था। तो ये तीनों ऑप्शन सही है, एक नंबर ऑप्शन इसका सही नहीं है। आंसर इसका एक नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चित्तौड़ का राणा रतन सिंह था, चित्तौड़ का राणा रतन सिंह है वो कौन से शासक से संबंधित था? तो गुहिल वंश से संबंधित था। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा, रतन सिंह चित्तौड़ का गुहिल वंश की। अगला है, अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण आक्रमण किया था, सुल्तान के विद्रोह को शरण दी थी, इसलिए उन्होंने यह आक्रमण किया था। ये क्वेश्चन भी 2nd grade में पूछा गया है, दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ को नाम दिया गया था। जब अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ को जीत लिया था, उसके बाद में चित्तौड़ का एक नाम रखा था खिजराबाद। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा, खिजराबाद। अलाउद्दीन के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी ने जब आक्रमण किया था उस टाइम रणथंभौर का शासक आपको पता है हमीर देव था। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम के लिए, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी का जालोर पर द्वितीय आक्रमण कब किया था? द्वितीय आक्रमण है वो 1311 में हुआ था। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। तो ये थे 2nd grade में पूछे गए क्वेश्चन। आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताना। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पर आप नए हैं इसी तरह की महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।